मन्चासिंग, संत महापुर्षो, सत्संग समारो में उपस्थित, बंदुओं, माता एवं बहनौ। बंदुओं, धर्म ब्यक्ति का सभाव होता है। गंगा जमुना, कमला जमंगला, कृष्णा कावेरी, गोदावरी त्राप्ति में नहाना, कोई धर्म नहीं। आग में घी जलाना, अरवा चावल जओ तील, नरियर जटा मसी गुबुल, जलाना धर्म नहीं। रमायन, महाभारत, गीता, सुक्सागर, बेद, पुरान, अस्मिर्ति, उपनीशद, पढ़ लेना धर्म नहीं। इसलिए पढ़ने वाले मांस और मचली खाते है। बंदू, कासी हर दुआर, प्रयाग, ब्रिंदावन, गोखुला मथूरा जाना धर्म नहीं। इसलिए कि जाने वाले चोड़ी करते हैं, दलाली करते हैं, भईमानी करते हैं, गुश खोरी करते हैं। बंदू, महा बिस्नु जग, महा रूद्र जग, सत्चंडी जग, अश्ट जाम, सिरी मद भागबत कता करना धर्म नहीं है, ये करने बाले दूद में पानी मिलाते हैं, आटा में चोकर मिलाते हैं, घी में डलडा मिलाते हैं और चावल में कंकर मिलाते हैं धर्म ब्यक्ति का सुभाव है मौनी वावा थरेशरी वावा फलहारी निरजली दिगंबरी खाकी निराहारी दूधाहारी पत्र पुस्पाहारी बंजाना भी धर्म नहीं है धर्म सुभाव को कहते है धर्म नेचर को कहते है धर्म गुन को कहते है एक बहु एक बहु अपने सास को गाली देती है तो अगल बगल के महिला उसे डाटती है भटकारती है तुम्हारा धर्म नहीं है सास को गाली देना ये धर्म है अगर बेटा बाप को मारता है अथवा गाली देता है तो अगल बगल के लोग उसे डाडते हैं बेटा तुम्हारा धर्म नहीं है पिता पर हाथ चोड़ना या गाली देना ये धर्म है भावो अगर भावो पर हाथ चोड़ता है उसको भी पंच पकर लेता है आपका धर्म नहीं था भावो पर हाथ चोड़ना रमानन्दी कभिरपंथी आर समाज अनंद मार्गी और गातरी परिवार जुग निर्मान मीशन गांधी निर्मान मीशन बिबेकानन मीशन और जय गुर्देब और बाल जुगे स्वर बन जाना भी धर्म नहीं है ये सारे दल है अर आमानन्दी एक दल है संत मत एक दल है और समाज गातरी परिवार एक दल है ये धर्म नहीं है इसको हम धर्म नहीं कह सकते हैं इसलिए कि जिससे सुथ सुथ लिखना बोलना परहना आ जाए उसे हम ब्याकरन कहते हैं और जिससे मौन बचन और आचरन पवीत्र हो जाए उसे हम धर्म काते, यह धर्म की परिवासा है, बंधुओ, यह सारे दल हैं, रमानंदी हो, आर्समाज हो, अनन्द मार्ग हो, गातरी परिवार हो, जैन हो, बाउद हो, इसाई हो, इसलाम हो, यहूदी हो, पार्सी हो, यह सारे धर्म नहीं है, यह सारे दल हैं, जैसे कांग्रेस, बीजे, पी, राजद, जदियू, लोजबा, ज़र्खंड, मुक्ती, मोर्चा, सप्पा बसप्पा ये सारे दल हैं वैसे ये सारे दल हैं दल अनेक होता है लेकिन दिल्ली में पार्लिया मेंट एक होता है कुछ दिन पहले उसी पार्लिया मेंट में मानिय मन मोहन सिंग जी की सरकार चल रही थी जो कंग्रेस की सरकार थी आज उसी पार्लिया मेंट में मानिय नरेंदर मोदी जी की सरकार चल रही है जो बीजे भी की सरकार है दल अनेक पार्लिया मेंट एक वैसे दल अनेक रमानन्दी आरसमाज आनन्द मार गातरी परिवार दल अनेक है धर्म एक होता है और धर्म की परिवासा सद्गुरु कवीर ने दिया है जहां दया वहां धर्म है जहां लोब वहां पाप जहां ग्रोध वहां काल है जहां चमा वहां आप गोश्वामी तुलसी दाजी ने भी धर्म का परिभासा दिया दया धर्म के मूल है नरक मूल अभिमान तुलसी दया न छारिये जवलों घट में प्रान यानि दया ही धर्म का मूल है अजल चरहने वाली महिला अपने को धर्मिक मांगती है अगर बत्ती बार देना ये धर्म मांगते हैं कि हम धर्म कर रहे हैं कुछ गीत गा लेना गीत गाना भी धर्म नहीं और और औरगेन पैट बजाना धर्म नहीं है औरगेन बजाने वाले सिखर पराग खाते हैं जर्दा किमाम खाते हैं और पहट बजाने वाला गाजा पीते हैं भांग पीते हैं तो इस बजाना गाना धर्म कैसे हो गया भगईत गाने वाले लोगों को मैं देखा है गाजा पीते हुए चाय पीते हुए सिक्रेट और बीरी और खाइनी खाते हुए तो भगईत गाना धर्म कैसे हो गया भोला वबा को जॉल चरहा देना धर्म कैसे हो गया वो चरहाने वाला बकरी काट के खा गया बैनाथ जगरनाथ केदारनाथ हरिहरनाथ पसूपती नाथ जाना धर्म कैसे हो गया ये जाने बाले दारू पीते हैं और बकरी काटके खाते हैं और मचली मंगा के खाते हैं तो जाना धर्म कैसे हो गया बंदूओं दाल बदल जाता है दाल बदलता है जो कल कंग्रेस में था अच बीजे पी में है और बीजेपी में था वो राज़द में है और राज़द में था वो जदियों में है दल बदल गया कल जो रमानंदी था अज कविरपन्थी है और कविरपन्थी में था वो गया संत मत में असंत मत में थाउ चला गया और समाज में दल बदल गया लेकिन धर्म किसी परिस्थिती में नहीं बदलता है धर्म नहीं बदलता है किसी परिस्थिती में आँख का धर्म है देखना आँख का धर्म है देखना तो आँख देखेगी सून नहीं सकती है और कान का धर्म है सूनना तो कान सूनेगा देख नहीं सकता है नाग का धर्म है सूनना तो नाग सूनेगा सून नहीं सकता है और मुह का धर्म है बोलना तो मुह बोलेगा सून नहीं सकता और त्वचा का धर्म है असपर्ष करना वो असपर्ष करेगा बोल नहीं सकेगा दल बदलता है लोग कहता है फलना आदमी तो धर्म बदल लिया धर्म कैसे बदला जाएगा धर्म अगर बदलता तो बाग के सामने बाग के सामने खड़े दूद का तसमई रखा जाए पेरा रख दिया जाए काजू किसमिस पिदाम मुनका छोहारा रख दिया जाए और बगल में मांस रख दिया जाए क्या बाग तसमई खाएगा मर जाएगा उपवास रख लेगा लेकिन वो तसमई और काजू किसमिस नहीं खाएगा जब खाएगा तो मांस यदिया कहा जाए बाग अपने प्राकिर्तिक धर्म पर अनादी काल से चलते आ रहा है तो इसमें कोई हर्जा नहीं है बाग भी धार्मिक प्रानी है और धर्म दो परकार के होते हैं एक प्राकिर्तिक और एक क्रितिम जितने भी प्रानी मात्र है धर्ति पर सब अपने अपने प्राकिर्तिक धर्म पर चल रहे हैं एक मनूस ऐसा प्रानी है जो अपना धर्म छोड़ के चल रहा है बकरी भेरी गाय भैंस हाथी घोरा उंट गदा के सामने एक तरफ घास रखा जाए और दूसरे तरफ मास रख दिया जाए क्या प्रानी अपना धर्म छोड़ देंगे मर जाएंगे वुबास रख लेंगे भोजन के बिना लेकिन कभी मांस को चू नहीं सकते हैं जब खाएंगे तो घास खाएंगे बिना कंठी के कभी सथसंग में नहीं गए प्रानी हाथी घोरा कभी सथसंग में नहीं गया कभी कोई मंदिर नहीं गया लेकिन आज तक अपने प्राकिर्थिक धरम पर चल रहा है और आज तक घास खा रहा है और सुद साकाहरी होके जी रहा है लेकिन मनुष कंठी भी बान लिया रमानन्दी का विर्पंती हो गया तब भी खईनी खा रहा है तब भी भीरी पी रहा है तब ही सिगरेट पी रहा है तब ही गाजा पी रहा है तब ही सिखर पड़ा खा रहा है तब ही जर्दा किमाम खा रहा है और होटल में बैठ के चाहँ पी रहा है इसका धर्म कहा गया मनूस का धर्म कहां गया बंदू दल बनाई जाती है कांग्रेश दल कुछ लोगों ने मिलकर बना लिया राज़त बनाया जदियू बनाया कांग्रेश बनाया दल कुछ लोगों के द्वारा बनाई जाती है वैसे कुछ लोगों ने मिलकर रमनंदी दल खाड़ा किया कुछ लोगों ने मिलकर आर्समाज और गातरी परिवार दल खाड़ा किया है दल कुछ लोगों की होती है धर्म सब के लिए होता है धर्म कुछ लोगों के लिए नहीं होता दल कुछ लोगों के द्वारा बनाई जाती है तांग्रेश कुछ लोगों ने मिलकर दल बना लिया राजत कुछ लोगों ने मिलकर दल बनाया जदिव कुछ लोगों ने मिलकर दल बनाया वैसे रमानन्दी कुछ लोगों ने मिलकर एक दल खाड़ा किया है और समाज कुछ लोगों ने मिलकर दल खाड़ा किया गातरी परिवार खाड़ा किया दल कुछ लोगों के द्वारा बनाया गया धर्म बनाने की जरूरी नहीं धर्म हम लोग प्रकिर्ती परदात मा के गर्व से ले के आए आज धर्म के नाम पर कितने लोग क्या क्या कर रहे हैं वहाँ धर्म हमारा नहीं है आज भी ब्यक्ती क्या बस्तु भी अपने धर्म पर चल रहा है यह धर्ती अनादी काल से अपने धर्म पर चल रही है धर्थी का धर्म है कठोडता यह अपने धर्म पर चल रही है और पानी का धर्म है सितलता पानी अपने धर्म पर चल रहा है और अगनी का धर्म है उस्नता अगनी अपने धर्म पर चल रहा है और हवा का धर्म है कोमलता हवा अपने धर्म पर है और अकास का धर्म है गंभेरता अकास भी अपने धर्म पर चल लेकिन ब्यक्ति धर्म पर नहीं चल ला है बस्तु धर्म पर चल ला है प्रानी धर्म पर नहीं चल ला है पदार्थ अपने धर्म पर चल ला है ये माईक का धर्म है अब आज को खीच के साउंड बक्स और हौरन को देना ये माईक अपने धर्म का निर्वाह कर रहा है और हॉरन और बक्सा का धर्म है लोगों तक आवाज को पहुचा देना वो भी अपने धर्म का पालन कर रहा है, पहुचा रहा है आवाज लेकिन आज मनुस अपने धर्म को चोड़ दिये मनुस अपने धर्म पर नहीं चल रहा है जितने भी मांसाहरी प्रानी है उनका धर्म है उनका नेचर है उनका गुन है उनका सुभाव है जब वो जन्म लेते हैं तो आँख बंद करके बाहर आते हैं कुता के बच्चा बिली के बच्चा गीदर के बच्चा बाग के बच्चा सीन के बच्चा यह जितने मांसाहरी है वो मांक के गर्व से आँख बंद करके जन्म लेते हैं और जितने साकाहरी प्रानी है बकडी के बच्चा भेरी के बच्चा गाय के भैंश के हाथी के घोरा के उंट के गरहा के और आदमी के ये परानी प्रगिर्ती परदत साकाहारी है ये मां के गर्व से आप फोल के जनम लेते हैं जितने मांसाहारी परानी है वो जीव से उठा उठा के पानी पीते हैं और जितने साकाहारी परानी है उनका धर्म है नेचर है वो शुरूक के पानी पीते हैं जितने मांसाहरी प्रानी है उनका आथ छोटा होता है जितने साकाहरी प्रानी है उनका आथ बरा होता है जितने मांसाहरी प्रानी है गर्मी के दीनों में उनके बदन से पसीना नहीं चलती है जितने साकाहरी प्रानी है उनके बदन से पसीना चलती है जितने मांसाहारी प्रानी है उनकी आयू कम होती है जितने साकाहारी प्रानी है उनकी आयू अधीक होती है जितने मांसाहारी प्रानी है वो जादे बिमार पड़ते है और जितने साकाहारी प्रानी है वो कम बिमार पड़ अभी अरून जी बैठे हैं कभीर आसरम गोलहा में अररिया जिला जिला बार्शिक सम्मेलन हुआ उसमें मैं भी गया था अचार जो सद्गुरू धर्म सरूब साहब ही आये थे मुझे एक कुर्ता सिलाना था मैं एक आदमी से कहा ज़रा चलिए रानी गंज मोटर साइकिल से और जब मैं गया तो दर्जी मुसल्मान था हमको देखा वो परनाम किया कहा बावा आप लोगों का जीवन बहुत सुन्दर है अच्छा है मैंने कहा क्यों आप लोग सुद साकाहारी हैं आप लोग कोई दुर्वेशन नहीं खाते हैं मैं टेलर चलाता हूँ पचपच गो द दर्जी रखता हूँ और इतनी परसानी है आप चलिए होस्पीटल में अगर दस वो हिंदू कोई रोगी होगा तो कम से कम साथ सतर वो मुसल्मान होगा मांस मचली खाते खाते ये रवया पहुँच चुका है कि हम लोग का रुपईया इतना होस्पीटल में और डाक्टर के पास जा रहा है जिसका बर्नन नहीं किया है आज मनुश धर्म को छोड़ कर अधर्म को अपना रहा है और दुर्गती इनकी दीन पर दीन बरती चली जा रहे है धर्म मंदिर में जाके नहीं होगा बावो धर्म मस्जीद में नहीं होता है धर्म गिर्जा और गुर्द्वार में नहीं होता है धर्म सुभाव होता है धर्म नेचर होता है मा बाप की सेवा करना धर्म है गुरू की सेवा करना धर्म है आये हुए अतीथी की सेवा करना हमारा धर्म है और दोरते रहना जीवन भर कहीं जाना कहीं से आना अकही मंदिर में फूल पत्ती चरहा देना मिठाई चरहा देना ये धर्म नहीं है ये आडंबर है ये देखावा है इसे आपके जीवन में कोई सुधार कोई परिवर्तन कोई कल्यान होने वाला नहीं बंदू सब लोग धर्म पर आईए सब लोग सुध साकाहरी बनिये सब लोग साकाहरी बनिये इतना बरा कोरोना काल जला गया लेकिन साकाहरी आदमी की मिर्तु नहीं हुई कोरोना में सारे मंस मचली खाने बाले मर गए साकाहरी की मिर्तु नहीं हुई इसलिए हमारा धर्म है प्राकिर्तिक हमारा नेचर है हमारा गुन है हमारा सुभाव है गदहा जब सुत साकाहारी होके जी सकता है घोरा सुत साकाहारी होके गाय सुत साकाहारी होके जी सकती है फैस जी सकती है बकरी जी सकती है तो हम तो फिर मानब है और आज मानव मांस खा रहा है आज मानव मचली खा रहा है और नाना परकार के देवी देवता लेके पूजा करके अपने को धार्मिक बनना चाह रहा है धर्म हमारा है सुद्ध साकाहरी होना पहला धर्म है और दूसरा धर्म है दुर्बैसन मुक्त होना हम भीरी न पीएं सिगरेट न पीएं गाजा भांग तारी दारू मास मचरी न खाएं यह हमारा धर्म है यह हमारा नेचर है यह हमारा गुन है यह हमारा सुभाव है यह हमारा विचार है सुद्ध सकाहरी होना दुर्वेशन मुक्त होना और मानव से प्रेम रखना कोई जातियता नहीं कोई संपरदाइकता नहीं कोई छुआ छूत नहीं कोई अवर्न सवर नहीं कोई नीच उँच नहीं कोई हिंदू मुसल्मान नहीं कोई गोरा काला नहीं मानव प्रेम का पात्र है और मानव से प्रेम हमारा होना चाहिए यह हमारा धर्म और जितने भी मानवेत्तर परानी है धर्ती पर अर्थात मानो जोनी से नीचे की खानी में जीवन वसर करने वाले पसू पक्षी कीरा मकोरा वो दया के पात्र है मानव प्रेम का पात्र है और माता पिता गुरू अतीथी सरधा के पात्र है तो माता पिता गुरू अतीथी में हमारी सरधा हो मानव के परती हमारा प्रेम हो और मानवेतर प्रानी पसू पक्षी कीरा मकोरा के परती हमारे दिल में तया हो ये मेरा धर्म है चुके वो अज्यानी परानी है भोग जोनी में परा है पसू पक्षी कीरा मकोरा आज मनुश उसको मार के खा रहा है साहिब कभीर ने कहा मनुश परकिर्ती से साकाहारी मांस उसे अनुकूल नहीं है पसू भी मानब जैसा परानी वो मेबा फल फूल नहीं है ए दुनिया के लोग बकरी मुर्गी बकरी मुर्गी मचली ये सब क्या है अनारस बेदाना सेव संत्रा बड़ा प्रियम से काट काट के खाते हो वो भी परानी है उसमें भी परान आत्मा है जीव है पसू भी मानब जैसा परानी वो मेबा फल फूल नहीं है वो जीते हैं अपने सरम पर उनकी होती नहीं दुकाने सागर देती उन्हें न मोती हीरे देती उन्हें न खाने उन्हें नहीं है आए कहीं से आपका तो बेटा पोता नाती दमाद कलकता पंजाब में कमाता है उस भरोसा पर भी आप काम कर सकते हैं लेकिन इस परानी के कोई बेटा पोता और नाती कलकता पंजाब में कमाने वाले नहीं